Welcome to Technik Classes. Chapter 16 Digestive System Histology of Gut. Alimentary canal का transverse सेक्शन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। एलिमेंट्री कैनाल की वॉल चार पार्ट्स में डिवाइडेड है, serosa, muscularis, submucosa and mucosa. ये चार लेयर पूरी एलिमेंट्री कैनाल में सेम रहती है, बस leumen की साइज अलग अलग हो जाती है। किसी भी ऑर्गन के सबसे बाहर एक मेम्ब्रेन है जो पूरे ऑर्गन को कवर करके रखती है, जिसको पेरिटोनियम बोलते हैं, और ये मेम्ब्रेन ऑर्गन को अपनी जगह पर रखने के भी काम आती है। अब बात करते हैं एलिमेंट्री कैनाल के वॉल की सबसे बाहर वाली लेयर की, सेरोसा, जो कि सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम से बनी हुई है। इसोफेगस में ये लेयर नहीं पाई जाती। इसोफेगस की सबसे बाहर वाली लेयर को ट्यूनिका एडवेंटिशिया बोलते हैं। सेरोसा के बाद आती है muscularis layer. Muscularis layer smooth muscle से बनी हुई है और इसकी इसके भी दो पार्ट हैं, inner circularis and outer longitudinal. In muscles की मदद से ही पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट आता है। पेरिस्टालसिस के बारे में मैं अपने पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। स्टमक में एक लेयर और ऐड हो जाती है, ऑब्लिक मसल, जो स्टमक को हर डायरेक्शन में मोबिलिटी प्रोवाइड करते हैं और खाने को मिक्स करते हैं। मस्कुलरिस के बाद आती है सब म्यूकोसा। सब म्यूकोसा के अंदर कनेक्टिव टिश्यू पाए जाते हैं। कनेक्टिव टिश्यू होने की वजह से इसमें खून की सप्लाई बनी रहती है और एब्जॉर्प्शन में मदद करती है। इंटेस्टाइन के ग्लैंड सब म्यूकोसा में प्रेजेंट होते हैं। सबसे अंदर की लेयर होती है म्यूकोसा। म्यूकोसा एपिथेलियम की बनी होती है और इसमें ग्लैंड्स पाए जाते हैं। स्टमक में ये लेयर रफ सरफेस बनाती है, जिसको रुगे बोलते हैं, और इंटेस्टाइन में स्मॉल प्रोजेक्शन शो करती है, जिनको villi कहा जाता है। villi एक उंगली जैसे छोटे प्रोजेक्शन है जो एब्जॉर्प्शन के लिए सरफेस एरिया बढ़ाते हैं। villi के ऊपर और भी छोटे छोटे villi होते हैं जिनको माइक्रोविलाई कहा जाता है। villi के लिम्फ वेसल को लैक्टियल बोलते हैं और villi में खून की सप्लाई काफ़ी अच्छे से होती है। सबसे अंदर होता है leumen. Leumen बोलते हैं खाली जगह को। एलिमेंट्री कैनाल के बीच में खाली जगह होती है जो कि खाने का रास्ता है, उसे leumen कहा जाता है। आपको स्क्रीन पर टाइप ऑफ एपिथेलियम दिख रहे हैं और ये कहाँ पाए जाते हैं वो भी। स्मॉल इंटेस्टाइन में सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम होती है और उस पर माइक्रोविलाई भी होते हैं जो इसे ब्रश बॉर्डर कॉलमनर एपिथेलियम बनाते हैं। तो ये थी histology गट, ये थी histology गट की। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये अच्छा लगे हो। So thank you, please like, share and subscribe, comment your views.